जय हिंद दोस्तों, BSF Tradesman का 28 अगस्त 2023 को एग्जाम हुआ था। अगर आप एग्जाम दे चुके हैं तो इस वीडियो को कंप्लीट जरूर देख लेना। जी दोस्तों, आज इस वीडियो में हम आप सभी को बताने वाले हैं कि रिजल्ट को लेकर एक लेटेस्ट अपडेट यहां पर निकल के आ चुकी है और ये जानकारी मिलने के बाद हमने सोचा आप सब के लिए एक वीडियो बनाकर जानकारी प्रोवाइड करा दें, क्योंकि टेलीग्राम में अगर भेज देते हैं तो उसमें कुछ ही बच्चे जुड़े हुए हैं जिनको थोड़ी सी इन्फॉर्मेशन मिल पाती है। बाकी बहुत सारे बच्चे ऐसे हैं जो कि चैनल के माध्यम से जुड़े हैं लेकिन telegram Group से नहीं जुड़े हुए हैं। अगर आप अभी तक telegram Group से नहीं जुड़े हुए हैं तो डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया है, आप सभी telegram Group को ज्वाइन कर लीजिए। तो उससे क्या होगा, अगर छोटी मोटी कोई भी अगर इन्फॉर्मेशन आती है, चाहे कम ज़्यादा हो, तो हम उस पर टेलीग्राम पर डाल दें ताकि आपको इसकी सूचना मिल सके, हमें हर एक बात पर वीडियो ना बनानी पड़े। इसलिए मैं आपको कहता हूँ आप telegram Group को ज्वाइन कर लीजिए, डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया है। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। अगर आप सभी चैनल पर पहली बार आए हैं, चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ बेल आइकन ऑल पर जरूर प्रेस कर लें, क्योंकि फ्यूचर में भी आपको इस चैनल के माध्यम से काफ़ी ज़्यादा हेल्प मिलने वाली है। आपको बता दें मेरे दोस्त कि BSF Tradesman का एग्जाम जो हुआ था वो था अट्ठाईस अगस्त को और इसका लगभग दो तीन दिन के अंदर आप सभी का आंसर की यहाँ पे जारी कर दिया गया था। ठीक है, आंसर की आने के बाद बहुत सारे भाई अपना नंबर यहाँ पे चेक कर चुके हैं, लेकिन अब बस वही सोच रहे हैं कि हम ट्रेड टेस्ट के लिए बुलाए जाएंगे या फिर नहीं बुलाए जाएंगे, ये सोच रहे हैं। और दूसरी बात यहाँ पर वो ये सोच रहे हैं कि हमें कितना नंबर होना चाहिए जिससे हम फाइनल में भी सेलेक्ट हो जाएं, या फिर हमारा कितना नंबर होना चाहिए जिससे हमें ट्रेड टेस्ट के लिए यहाँ पे बुलाया जाए। तो मेरे भाई आपको बता दें कि आप सभी ये सारी बातें सुनने के लिए तो नहीं आए हैं, मुझे पता है। आप सभी आए हैं तो डायरेक्ट आए हैं रिजल्ट के बारे में पता करने के लिए कि आखिर रिजल्ट को लेकर कोई अपडेट हो तो आप हमें बताओ। तो मेरे भाई रिजल्ट को लेकर एक ही अपडेट है जो कि मैं आप सभी को इस वीडियो में देने वाला हूँ, ध्यान सुनिएगा आप सभी। रिजल्ट को लेकर यह अपडेट है कि आप सभी का जो रिजल्ट है उसे जानबूझकर यहाँ पे डिले किया जा रहा है। किस कारण से किया जा रहा है मैं आपको बताना चाहता हूँ कि अभी आप सब पता होगा आप सभी को कि यहाँ पर एक वैकेंसी आई हुई थी सत्ताईस सौ अठासी पोस्टों पर, जो पिछली बार BSF Tradesman की। इसमें काफ़ी बच्चे ट्रेनिंग पर गए ही नहीं, मतलब सेलेक्ट तो हो गए लेकिन ट्रेनिंग पर नहीं गए। तो जो बच्चे ट्रेनिंग पर नहीं गए थे उनकी जो वैकेंसी खाली थी उसी वैकेंसी को इसमें बढ़ा दिया गया। किसमें? बारह सौ चौरासी पोस्टों में उसी वैकेंसी को बढ़ा दिया गया और इसको कर दिया गया इक्कीस सौ अट्ठावन Post. तो वैकेंसी बढ़ गई, ठीक है। लेकिन अब यहाँ पे बड़ा बात यह निकल के आ रही है कि अगर ये बीएसएफ अगर नई भर्ती जारी करेगी तो क्या ये जो पिछली वैकेंसी है, मतलब जो इक्कीस सौ अट्ठावन Post कर दिया गया है बढ़ाकर, जिसका आप सभी रिजल्ट का वेट कर रहे हो, अगर वो नई वैकेंसी जारी करेगी तो क्या इसमें से पोस्टें कम कर दी जाएंगी? ये आप सबके लिए लेटेस्ट अपडेट है। लेकिन आपको बता दें मेरे भाई कि ये भी हो सकता है, क्योंकि हम मुझे क्लियर नहीं पता है, लेकिन जहाँ तक जानकारी यही मिल रही है जो इक्कीस सौ अट्ठावन Post निकल के आई हुई है ना, इसमें भी वैकेंसी आपकी कम की जा सकती है। अब आप ये मत कहना कि अगर कम करनी होती बढ़ाते क्यों, तो मैं आपको एक एग्जांपल दे रहा हूँ। सीआरपीएफ tradesman में वैकेंसी कितनी आई हुई थी?
उसके बाद देखो 148 Post बाद में बढ़ा दिया गया था ना, तो इसीलिए मैं आपको बता रहा हूँ एक्स्ट्रा Post बढ़ाने के बाद और बाद में देखो घटा दिया गया, मतलब इसको बढ़ाने के बाद यहाँ पे 9360 Post कर दिया गया था सीआरपीएफ ट्रेडमैन में, लेकिन बाद में इसको घटाकर फिर आठ हज़ार चार सौ छाछठ Post कर दिया। क्यों कर दिया, अब आपको इसका जवाब नहीं मिल पाएगा, तो इसीलिए मैं आपको बता रहा हूँ यहाँ पर जो है BSF tradesman की वैकेंसी जो है वो इक्कीस सौ अट्ठावन पोस्टों से कुछ घटाई जा सकती है और टोटल यहाँ पे करीब 2000 प्लस Post बनाकर BSF tradesman की एक नई भर्ती यहाँ पर लानी होगी, ठीक है। उसमें रीज़न क्या है, क्योंकि जितने बच्चों का सिलेक्शन होगा उतने बच्चे इसमें जाएंगे भी नहीं। अब की बार जो इक्कीस सौ अट्ठावन Post है और जितने बच्चों को इसमें सिलेक्शन होने वाला है वो सारे बच्चे ट्रेनिंग पर नहीं जाएंगे, ठीक है। जिस प्रकार से पिछली बार हुआ था उसी प्रकार से अब की बार भी ऐसा ही होगा, क्योंकि एसएससी जीडी में काफ़ी सारे भाई सेलेक्ट हो गए हैं और प्लस में और भी वैकेंसी यार एसएससी जीडी के उसमें कुछ हो जाएंगे, तो ये सारी कारण है जो कि मैं आपको बता रहा हूँ। तो रिजल्ट आपका डिले क्यों हो रहा है, ये आप सबके लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट बात होगी। रिजल्ट आपका इसी तरह डिले हो रहा है कि ये वैकेंसी अभी जो इक्कीस सौ अट्ठावन, सॉरी दोस्तों, वैकेंसी जो आप सभी की यहाँ पे इक्कीस सौ अट्ठावन Post है, अभी ये अप्रूव हो जाए, मतलब कि अगर ये कंफर्म पता चल जाए कि ये वैकेंसी नहीं घटेगी अब, तो आप सभी का रिजल्ट जो है वो इसी पोस्टों के आधार पर जारी कर दिया जाएगा। लेकिन अभी वैकेंसी को लेकर यहाँ पे कंफर्म नहीं हो पाया है, वैकेंसी को घटाया जाए या फिर इक्कीस सौ अट्ठावन Post जो है उतना ही रहने दें। इसी के कारण आप सभी का रिजल्ट जो है वो डिले होते हुए दिख रहा है। BSF tradesman की जानकारी आप सबको कहीं से नहीं मिल सकती मेरे भाई, क्योंकि इसके लिए बहुत ज़्यादा यहाँ पर दिमाग लगाना पड़ता है। बहुत ज़्यादा फ़ोन कॉल्स, मैसेज, व्हाट्सअप चारों तरफ से जब मेरे पास आ गए तो मुझे बहुत ही मेहनत के बाद यही एक इन्फॉर्मेशन यहाँ पे निकल के आई हुई है कि आपका रिजल्ट जो है इसी कारण से यहाँ पे डिले किया जा रहा है, लेकिन बहुत दिन तक डिले नहीं किया जा सकता। आगे आने वाले 10 से 20 दिन के अंदर ये सारी चीज़ें कन्फर्म हो जाएंगी कि आपकी वैकेंसी इक्कीस सौ अट्ठावन Post ही रहेगी। अगर इक्कीस सौ अट्ठावन Post वैकेंसी आपकी कम कर दी जाती है, अगर इक्कीस सौ अट्ठावन पोस्टों से वैकेंसी आपकी कम कर दी जाती है तो यहाँ पर बच्चों का सिलेक्शन होने के चांसेस कम हो जाएगा, ठीक है। लेकिन अगर आपका इक्कीस सौ अट्ठावन Post ही है, कितना है, इक्कीस सौ अट्ठावन Post पर ही अगर आपका सिलेक्शन होता है तो आप सभी ज़्यादातर यहाँ पे बच्चे सिलेक्ट हो जाएंगे, ठीक है। तो इसलिए परेशान नहीं होना है, आगे आने वाला दस से बीस दिन के अंदर आप सभी को सारी चीज़ें क्लियर होकर पता चल जाएंगी, क्योंकि विभाग ये भी जानता है कि अगर हम इक्कीस सौ अट्ठावन पोस्टों का रिजल्ट जारी कर देते हैं पेपर का, तो उसके बाद इनका जल्द से जल्द हमको ट्रेड टेस्ट भी करवाना अनिवार्य होगा और ट्रेड टेस्ट के साथ साथ हमको डॉक्यूमेंटेशन भी करवाना होगा। तो इसके लिए बीएसएफ अभी तैयार नहीं है, क्योंकि B S F R O R M का, B S F R O R M का यहाँ पर अभी फिजिकल चल रहा है, मतलब फिजिकल चलने वाला है, ठीक है, आर ओ आर एम का। तो इसी कारण से ट्रेड टेस्ट और डॉक्यूमेंटेशन करने में डिले हो सकता है, तो इसीलिए यहाँ पे डायरेक्ट ये कुछ नहीं कर रहे हैं, सीधे रिजल्ट डिक्लेयर करने में ही देर कर रहे हैं, ठीक है। और रिजल्ट आने के करीब एक दो दिन के बाद आपका ट्रेड टेस्ट एंड डॉक्यूमेंटेशन का भी Admit Card जारी कर दिया जाएगा बीएसएफ की तरफ से। ये आप सबके लिए लेटेस्ट अपडेट है, आप इसको मान सकते हैं। अगर आपको नहीं मानना है, आप सभी हमको पता यही बोलेंगे गलत इन्फॉर्मेशन है, क्योंकि अगर ये नोटिस आया होता कहीं किसी तरफ से या कहीं से आपको और जानकारी मिली होती, अगर आपको ये जानकारी मिलती या फिर आपको नोटिस दिखाया जाता तो आप समझ जाते हैं हाँ ये बात सही है। लेकिन मैं आपको बिना कुछ दिखाए हुए मैं आपको बता रहा हूँ, मतलब कुछ तो बात इसमें होगी। तो आप बिलीव करिएगा तो ठीक ही है, नहीं करिएगा तो कोई बात ही नहीं है, क्योंकि आप कर लेते हैं तो आपको ये जानकारी पता चल जाएगा कि रिजल्ट आखिर आ क्यों नहीं रहा है। और अगर आप बिलीव नहीं करते तो आप फिर जाओगे, कमेंट करोगे वीडियो नीचे, रिजल्ट क्यों नहीं आ रहा है, क्यों नहीं आ रहा है। अब मैं इन्फॉर्मेशन लेने के बाद मैं आप सबको इन्फॉर्मेशन जब दे रहा हूँ तो आप उसको एक्सेप्ट करना सीखिए मेरे भाई, क्योंकि जो लेटेस्ट अपडेट है वही मैं आपको बता रहा हूँ कि इक्कीस सौ अट्ठावन Post पर जब वैकेंसी बढ़ाई गई है, इक्कीस सौ अट्ठावन Post कर दिया गया है, तो इतनी ही पोस्टों पर भर्ती होगी जहाँ तक है। लेकिन इस वैकेंसी को घटाने को लेकर यहाँ पर बात कही जा रही है। अगर ये वैकेंसी घटती है तो यहाँ पर करीब दो हज़ार प्लस वैकेंसी BSF tradesman की नई भर्ती आएगी, या अगर ये वैकेंसी नहीं घटती है, इतने पर ही सिलेक्शन हो जाता है, तो यहाँ पर बीएसएफ की Post तो आएगी ही आएगी, चाहे बारह सौ Post ही क्यों ना आए, ठीक है। लेकिन नई भर्ती आएगी, ये बात फिक्स है यहाँ पर। लेकिन जहाँ तक हमको साथियों चांसेस यही लग रहा है कि अपने अगर अनुमानित, मैं आपको अभी तक जो बता रहा था वो बता रहा था इन्फॉर्मेशन मिलने के बाद, लेकिन अब मैं आपको जो बता रहा हूँ मेरा खुद का एक्सपीरियंस बोल रहा है। मेरा एक्सपीरियंस यही कहता है कि इक्कीस सौ अट्ठावन पोस्टों का जो वैकेंसी बढ़ चुकी है, अब इक्कीस सौ अट्ठावन Post कर दिया गया है, इतने बच्चों का सिलेक्शन होगा, ये बात फिक्स है। वैकेंसी नहीं घटाई जा सकती। हो सकता है ऐसा हो जाए कि वैकेंसी आपकी न घटाया जाए और इक्कीस सौ अट्ठावन पोस्टों पर ही बच्चों का सिलेक्शन हो जाए, और होने के बाद जो बच्चे ट्रेनिंग पर नहीं जाएंगे उनको मिलाकर और पीछे पीछे जो पिछले का डाटा है, पीछे का डाटा जो है उन सभी को मिलाकर यहाँ पे एक नई भर्ती दो हज़ार प्लस पोस्टों पर BSF tradesman की निकाली जाएगी। ये हमारा अनुमान कहता है। बाकी क्या कुछ होता है, विभाग क्या तय करता है, ये आगे आने वाले समय में कुछ दिन के अंदर पता चल जाएगा। बहुत ज़्यादा समय नहीं लगेगा। अगर मैं आपको अप्रॉक्स बताऊँ यहाँ पे दस से पंद्रह दिन के अंदर सारी बातें यहाँ पे क्लियर हो जाएंगी और रिजल्ट आप सभी को देखने को मिल सकता है। तो ये बात क्लियर हो गई। अब कोई भी भाई यहाँ पे कमेंट मत करना कि रिजल्ट क्यों नहीं आ रहा है, मैंने आपको वजह बता दिया है, इसी कारण से नहीं आ रहा है। लेकिन आगे आने वाले दस से पंद्रह दिन के अंदर ये बातें क्लियर हो जाएंगी और मैं आप सबके लिए जैसे भी इन्फॉर्मेशन मिलेगी तो मैं आप सबके लिए फिर से वीडियोस यहाँ पे तैयार करूँगा ताकि आपको सही जानकारी मिल सके। तो अभी के लिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक शानदार अपडेट साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।